तो स्वागत है आपका tc Tailor चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आप बात करेंगे कि fashion designer kya hota hai और फैशन डिज़ाइनर मतलब क्या काम करते हैं और आप अगर बनना चाहें तो कैसे बन सकते हैं, कितनी सैलरी होती है और क्या ये होता है, तो इसके बारे में हम जानेंगे, डिटेल से आपको बताएंगे। ओके, चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए बहुत से लोग सोचते हैं फैशन डिज़ाइनर जो है वो टेलरिंग जो लोग करते हैं सिर्फ वही है। तो देखिए ऐसा कुछ नहीं होता है। जो fashion designer होते हैं और एक टेलर में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है, मतलब काफ़ी फ़र्क होता है, समझ लीजिए दिन और रात का फ़र्क होता है, ऐसे समझ लीजिए। तो ये होता क्या है वो मैं आपको बता दूं। तो जैसा कि ये फैशन डिज़ाइनर होता है, ये ड्रेस जो है वो बिल्कुल न्यू क्रिएट करता है। कहने का मतलब मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि समझाता हूँ कि आप मान लीजिए एक टेलर के पास गए, ओके, टेलर के पास गए, आपने कहा कि पैंट शर्ट हमको सिलवाना है और मतलब कुछ भी सिलवाना हो, तो टेलर क्या करेगा कि जिसकी दुकान होगी वो जैसा पैंट शर्ट होते हैं वैसे ही बना देगा, जैसे मतलब पहनते हैं हम लोग वैसे ही। लेकिन अगर आप fashion designer के पास गए और आपने कहा कि हमको ड्रेस बनवानी है, तो जो है वो कैसे बना के देगा, तो वो जो है वो सबसे पहले आपको देखेगा कि आपके ऊपर कौन सा चीज़ अच्छी लगेगी, किस तरीके की आपके ऊपर कपड़े अच्छे लगेंगे और किस तरीके की डिज़ाइन होना चाहिए। तो वो बहुत सारी चीज़ें देखने के बाद फिर डिसाइड करता है और फिर वो आपकी वो जो पैंट शर्ट है या जो भी है वो आपको बना के देगा। एग्जाम्पल के लिए जैसा कि आप बॉलीवुड में देखते हैं, बॉलीवुड में जो हीरोइन वगैरह होती हैं और जो मतलब होते हैं ना, तो उनके जो टेलर जो होते हैं वो fashion designer ही होते हैं। तो आपने देखा होगा वो बिल्कुल नए नए कपड़े पहनते हैं, एकदम नया ही बिल्कुल लाएंगे कपड़े, ऐसे कपड़े लाएंगे जो ज़्यादातर किसी कहीं होंगे नहीं। तो वो fashion designer ही उनके डिज़ाइन को क्रिएट करता है बिल्कुल अलग तरीके से और उसके बाद जो है उसको फिर बनाता है। बना बना भी सकते हैं, चाहे आप वो किसी से बनवा भी लें, तो वो जो है वो बनाता है, मतलब काम भी कर लेता है और फैशन डिज़ाइनर मतलब अपनी क्रिएटिविटी एक उसमें लाता है। अब ये जो हैं ये बड़ी-बड़ी कंपनियों भी होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं एडिडास है या फिर पूमा है या फिर जो है एक्सपोर्ट की कंपनी है, या फिर आप जीन्स देखते हैं नई नई डिज़ाइनें निकलती हैं, कुर्ती की नई नई डिज़ाइनें निकलती हैं, प्लाजो जो हैं नए नए मतलब डिज़ाइनें सब चलती हैं। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं जो fashion designer का काम होता है, तो वही अपना दिमाग लगा के जो है नई नई डिज़ाइनें क्रिएट करता है, नई नई डिज़ाइनें बनाता है और वही मार्केट में आती हैं। और फिर टेलर क्या करते हैं, उन्हीं डिज़ाइनों को कॉपी करके और फिर आपको बना के देते हैं। तो ये होता है fashion designer का काम, ओके। और इसमें सैलरी भी बहुत ज़्यादा काफ़ी होती है। अब देखिए जो बड़ी-बड़ी कंपनियां होती हैं, रेडीमेड की हैं, एक्सपोर्ट की हैं, तो या फिर विदेश में हैं, ये ये जितनी भी डिज़ाइनें नई नई चलती हैं एक्सपोर्ट में, मतलब हर डिज़ाइन नई आएगी। एक्सपोर्ट में है तो भी नया आएगा कपड़ा, और शर्टें हैं नई नई और या फिर कुर्ती हैं सब नई अगर कंपनी से निकल रही हैं जीन्स वगैरह, तो उसमें क्या है वो fashion designer वहाँ पर लगे होते हैं। तो वो नई नई डिज़ाइनें जो हैं वो बनाते ही रहते हैं, क्योंकि वहाँ पर उनका काम होता है। फिर वो नई नई डिज़ाइनें बनाने के बाद फिर जाती हैं वो पैटर्न मास्टर, वो बना देता है, ड्रेस कंप्लीट कर दी। अब कितने साइज़ की बनना है वो पैटर्न मास्टर के ऊपर होता है, उसके ऊपर मैं कभी अलग बात करूँगा, ओके। तो ये काम होता है fashion designer का। तो आप इसको कैसे कर सकते हैं? तो देखिए इसकी पढ़ाई होती है, जैसे कि इंजीनियरिंग की पढ़ाई होती है, ऐसे fashion designer की भी पढ़ाई होती है। तो इसमें क्या होता है कि मान लीजिए चार साल का कोर्स होता है, तो आप गूगल पे सर्च करेंगे स्कूल वगैरह आपको मिल जाएंगे अगर कोई भी करने को है। अब इसके लिए क्या होता है कि इंग्लिश भी ज़रूरी होती है, क्योंकि अंग्रेजी में ज़्यादातर ये होता है। अब ये सीखने के बाद स्कूल में जब आपको सिखाया जाएगा बिल्कुल आप सीख जाएंगे। और तो जो है आप किसी भी कंपनी में काम कर सकते हैं, किसी कंपनी में जाके fashion designer की वहाँ पर ज़रूरत है तो वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि कारीगर जाते हैं वहाँ पर काम करते हैं, ऐसे ही fashion designer वहाँ पर लगे होते हैं, तो वहाँ पर वो जो fashion designer का काम होता है वो करते हैं, वो कपड़े को डिज़ाइन करते हैं। तो ये काम वहाँ पर होता है, मतलब किसी भी कंपनी में आप अप्लाई कर सकते हैं। या फिर किसी बॉलीवुड में जैसा कि है वहाँ पर आप काम कर सकते हैं, या फिर आपने किसी कोई बड़ी शॉप खोल रखी है जहाँ बड़े बड़े लोग, जो बॉलीवुड में क्या होता है कि उनकी fashion designer जो होते हैं वो एक का कपड़ा नहीं बनाते हैं, वो वहाँ पर उनकी पूरी शॉप होती है बहुत ही बड़ी, और वहाँ पर लोग जाते हैं जो बॉलीवुड के बड़े बड़े लोग हैं और वहाँ पर नाप दे देते हैं, वहाँ पर जो है वो डिज़ाइन जो है उनकी क्रिएट करी जाती है। तो इसका कोर्स होता है और इसकी सैलरी की बात करें तो लगभग सत्तर हज़ार से लेके एक से डेढ़ लाख तक की होती है, क्योंकि ये जो है बिल्कुल नई चीज़ होती है, नया हर चीज़ का ट्रेंड होता है ना, तो ट्रेंड के हिसाब से हर चीज़ नई वहाँ पर बनाई जाती है। अब जैसे कि किसी के कपड़े जो हैं मान लीजिए चालीस हज़ार पीस हैं कंपनी में बनाना है या एक लाख पीस बनाना है, पूरे वर्ल्ड में सेल करना है, तो उसकी जो डिज़ाइनिंग करी जाएगी तो बहुत ही बेस्ट तरीके से करी जाती है। तो वो fashion designer जो होते हैं वो इसका काम करते हैं। तो यही होता है fashion designer का काम। अब एक टेलर और fashion designer में यही बहुत बड़ा फ़र्क होता है। और मैं आपको बता दूं कि अगर मान लीजिए आप कोई शर्ट बना रहे हैं और आपने बिल्कुल ही अलग तरीके से शर्ट बनाई है और अलग तरीके से उसमें क्रिएटिविटी कुछ दिखाई है अलग तरीके से और देखने में बहुत अच्छी लग रही है, तो वो एक तरीके का fashion designer का ही काम होता है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें होती हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि fashion designer क्या होते हैं और किस तरीके से ये काम करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।